अधिकार की लड़ाई लड़ने के लिए आज बिहार तयार है और इसके लिए अधिकार की धर्ती से हम लोग आगाज करने जा रहे हैं नमस्कार महुद्वानसु आप देखें निश्पोने से आम जनता पार्टी जो है वो पतना में आज बड़ा कारक्रम करने वाली है और अब देख सकते हैं अपने कारकरताओं के साथ मौजूद है और बड़ा कारक्रम है आज आज जो का यहां क्रिस मेमरियल हौल में हम लोग ने बिहार के सभी बूत से हम लोगों ने बूत अस्तरिय कारकरताओं को परसिक्षन के लिए बुलाया है और मेरा ये कहना है कि उसके आलावे जो आम कारकरता है उसे अभी नहीं बुलाया गया है इसलिए ये बूत पर के जो कारकरता है उनको बुलाया गया है और इसमें हम लोग अतिपिछरा समाज के लिए जो उनकी मांग है उनका अधिकार है उसके लिए हम लोग विगुल फुकने वाले हैं और किसमें मुरिया हॉल से ये जो बिहार की धर्ती से आगाज होगा सो पूरे देश में जाएगा इसलिए ये बूत पर के जो कारे करता है उनको बुलाया गया और इसमें हम लोग अतिपिछरा समाज के लिए जो उनकी मांग है उनका अधिकार है उसके लिए हम लोग विगुल फुकने वाले हैं और किसमें मुरिया हॉल से ये जो बिहार की धर्ती से आगाज होगा सो पूरे पूरी चुनाओं की तैयारी है हम लोग लगभग 30 सीट पर की तैयारी कर रहे हैं और हम लोग 10 सीट पर जीतने के पुर्ण विश्वास रखते हैं और जो 15 से 20 सीट है उसके लिए हम लोग हराने की भी जमता रखते हैं पूरी चुनावं की तैयारी है हम लोग लगभग 30 सीट पर चुनाव की तैयारी कर रहे हैं और लगभग 10 सीट पर जितने के अपुर्ण विश्वास रखते हैं और जो 15 से 20 सीट है उसके लिए हम लोग जो हराने की विच्छमता रखते हैं विद्यापती चंद्रवंसी जो की पटना के क्रिस्ट मॉम्मोरियल हॉल में बड़ा कार्कम करने वाले हैं बूज कारकरता सम्मेलन का जो है वो आयोजन किया गया है और इस वक्ति तस्वीरे भी देख सकते हैं कि पटना की सड़कों पर कई गारियां जो है वो इस तरीके से आम जनता पार्टी का परचार करते हुए नजर आ रही है बूट अस्तरिय कारकरता सम्मेलन का परचार करते जो है वो नजर आ रही है तो कुल मिला कहें कि कुल तीस सीटों पर चुनाव लड़ने के तैयारी कर रहे हैं कर रही है आम जनता पार्टी और विद्यापती चंदरवनसी ने कहा कि उन्हें पूर्ण बिश्वास है कि दस सीटों पर उनकी जीत जो है वो होगी फिलाल अबित अक लिए इतना ही आप देक्ते रहे हैं ये निस पनेशन